आज हम बनाने जा रहे हैं खीमा कटलेट खीमा कटलेट ये एक स्नैक है और बहुत ही टेस्टीड डिश है तो चलिए शुरू करते हैं हमारी रेसिपी खीमा कटलेट बनाने के लिए सबसे पहले हमें जरुरत पड़ेगी तेल की उसके साती सार हमने यहाँ पे दो मीडियम प्याज लिये हुए है उन्हें हमने बारिक कट करके रखा हुआ है और हमें चाहिए 250 ग्राम्स खीमा फाफ केजी पोटेटोस आलू को मैंने पॉइल करके फ्रॉपरली मैश करके यहाँ पे रखा हुआ है और सात में हमें जरुरत है फ्रेश धन्या की और पुदीने की यह हमें साधा कॉंटिटी में चाहिए और सबसे इंपॉर्टेंट हमें चाहिए वन टेबल स्पून जिंजर और गालिक की पेस्ट बरेमन जूस और आखरी में हमें जरुरत पड़ेगी दो अंडों की और यहाँ पे हमने सूजी ली अब हमें थोड़ा सा तेल अब हमें हमारे तेल को अच्छे से गरम होने देना है इसके बाद हम एड़ करेंगे शाह जीरा और जीरा को पे थोड़ा हमें पखने देना है और अब हम इसमें एड़ करेंगे बारी कटी हुई प्यास प्यास को हमें ट्रांस्परेंट होने तब पखने देना है अब यह हमारी प्यास ट्रांस्परेंट हो गई है और पख गई है अब इसमें हम एड़ करेंगे हमारे मसाली सबसे पहले हम इसमें एड़ करेंगे जिंजर और जालिक की बेस्ट इसे हमें अच्छे से सौटे कर लेना है इसमें जाएगा गम्या पाउडर जीरा पाउडर गरम मसाला पाउडर अब इसमें अच्छे से मिक्स करना है हमारे मसालों को अब इसमें हम एड़ करेंगे लेमन जूस हमें इस सिम गास पर पकाना है नहीं तो हमारे मसाले जल जाएंगे और अब इसमें हम डालेंगे खीमा अब हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक बारिक करता हुआ घराधनिया और बारिक करता हुआ पुदिना अब हमें हिमे को इन मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है हम इसमें बिल्कुल भी पानी एड़ नहीं करेंगे नहीं तो हमारे हमारी जो कटलेट है वो पूप जाएगी अब इसे मैं रेड लगाकर धपकर सिम गैस पर पकने के लिए खीमे को रख दूँगे यह हमारा खीमा 10 मिनिट में अब पक्के तयार है देखिए अब मैं मेरा गैस आप कर रही हूँ और मैं इसे थंडा होने के लिए अब एक प्लेट में निकालूंगे कटलेट बनाने के लिए हमने यहाँ पे मैश पोटैटो लिए हुए है इसमें हम एड करेंगे स्वाद अनुसाद नमक और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है ये हमारा खीमा अच्छे से थंडा हो गया है और अब हम बनाएंगे हमारे कटले कटलेट बनाने के लिए हमें मैश पोटेटो लेना है इस तरह से हमें उसे फ्लाट कर लेना है देखिए इसमें अब सेंटर में आड़ करेंगे हम हमारा खीमा तो इसे हमें हमारा खीमा आड़ करना है और सभी साइड से आलू से इसे हमें पैक कर ले रहा है हमारे खीमे को इस तरह से इस तरह से पूरा हमें हमारे खीमे को कवर कर लेना है यह हमारा कटलेट बन गया है यह हमारे पैटिस कटलेट बन के तयार है अब सबसे पहले हम इसे रवे में कोट कर लेंगे अच्छी तरह से सब इस तरह से में कोट कर लेना है फिर हमो विस्क खिया हुआ है अंड उसमें हम उच्छे से कोट लेंगे कि तरब हमें हमारे सभी पेट्रिस को रवे में कोट कर लेना है हमारे कट्लेट अच्छे से रवे में और अंडे में कोट कर लिये हैं अब इसे हम डीप प्राइ करेंगे हमारा तेल अच्छे से गरम हो गया है अच्छे से गोल्डन ब्राउन लेकर हमें हमारे कट्लेट को राई कर लेना है हमारे पेट्रिस एक साइड से गोल्डन ब्राउन हो गया है अब में एक एक करके इन्हें टर्न कर रहे हुँ ताकि यह दूसरी साइड से भी अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाए यह हमारे लजीज, मज़ेदार, देस्टी, कीमा कटलेट्स तयार है, ज़रूर एक बार ट्राइ कीजेगा यह रेसिपी, आप हमारे चैनल को लाइप कीजिए, शेर कीजिए, और सब्सक्राइब कीजिए, एक निए को पॉचिए.